Hello everyone, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ DIY besan face wash, जिससे आपके स्किन पे जमे मैल, कालापन, दाग धब्बे, झुर्रियाँ, झाइयाँ ये सब खत्म होंगे। साथ ही स्किन का ग्लो बढ़ने लगेगा, स्किन बहुत ही तेज़ी से Glowing, Brightening एंड Whitening दिखने लगेगी। अगर आपकी स्किन भी उम्र से काफ़ी अधिक दिख रही है, स्किन बहुत ही ज़्यादा डल और बेजान दिखने लग गया है, अगर आप फेस वॉश करती हैं तो आपका स्किन काफ़ी ज़्यादा ड्राई होने लग जाता है या फिर काफ़ी ज़्यादा चिपचिपा रहने लग जाती है, तो आज का ये फेस वॉश काफ़ी ज़्यादा असरदार होगा आपकी स्किन के लिए। इसको अगर आप रेगुलरली लगाएंगे तो अपने स्किन प्रॉब्लम्स भी ख़त्म होंगे और साथ ही इसका कोई साइड इफ़ेक्ट्स भी नहीं है। ये ऑल स्किन टाइप्स है और इस बेसन फेसवाश को बनाना भी काफ़ी ज़्यादा आसान है। इससे आपका स्किन काफ़ी ज़्यादा तरोताज़ा और फ्रेश महसूस करेगा, साथ ही स्किन प्रॉब्लम्स भी ख़त्म होंगी। स्किन बहुत ही तेज़ी से चमकदार और बेदाग होने लगेगा, स्किन पे ग्लो बढ़ने लग जाएगा और स्किन टाइट भी होगा, जिससे आप अपने उम्र से काफ़ी हद तक कम दिखेंगे। तो उसके लिए पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा फ्रेंड्स, और मेरे बताए गए तरीक़ों से अगर आप इस फेस वॉश को बनाते हैं और लगाते हैं तो काफ़ी ज़्यादा असर दिखेगा आपके स्किन पे और लोग पूछेंगे क्या लगा रहे हैं आप आजकल। तो सच में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है आज का ये वीडियो। पहली बार अगर हमारे चैनल पे आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा फ्रेंड्स, क्योंकि इसी तरह के हेल्पफुल वीडियोस मैं आप लोगों के लिए लाती रहती हूँ, स्किन केयर, हेयर केयर से रिलेटेड वीडियोस। फ्रेंड्स, हम सभी जानते हैं बेसन कितना ज़्यादा असरदार है हमारे स्किन के लिए। स्किन का ग्लो बढ़ाता है, स्किन के कालेपन को दूर करता है, टैनिंग को ख़त्म करती है, स्किन को टाइट, जमा और बेदाग बनाने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करती है। तो चलिए आज का रेमेडी आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। उसके लिए सबसे पहले हमें चाहिए शुद्ध चने का बेसन, जी हाँ, जो कि आपके किचन से ही मिल जाएगा। तो मैं बता रही हूँ एक दो हफ्तों के लिए ये रेमेडी, और इसको आप कैरी भी कर पाएंगे। एकदम ड्राई फेस वॉश आज मैं बता रही हूँ आप लोगों को बनाना। तो उसके लिए तीन चार चम्मच के आसपास हमें लेना है बेसन। और इस फेस वॉश को बहुत तरीक़ों से आप बना सकते हैं, लेकिन सबसे पहले हम ड्राई इसको बनाएंगे और जब लगाने का तरीका आपको पता चलेगा तो आप सच में हैरान रह जाएंगे और बहुत ही ईजिली आप इसको अप्लाई कर सकते हैं और इसका कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है। स्किन पे ग्लो इतनी तेज़ी से बढ़ने लग जाता है ना कि सच में आप हैरान ही रह जाएंगे। तो हमने चार चम्मच के आसपास ले लिया चने का बेसन। उसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे चावल का आटा। तो जितना हमने बेसन लिया है तो उसका एक चौथाई हमें लेना है ये। तो चार चम्मच हमने बेसन लिया है तो एक चम्मच हम लेंगे चावल का आटा, एक बड़ा चम्मच। ये स्किन को टाइट और जवा तो रखता ही है, ग्लो भी बढ़ाता है, स्किन को बहुत ही तेज़ी से ब्राइटनिंग बनाता है, कसाव लाता है स्किन में। उसके बाद हमें चाहिए होगा मुल्तानी मिट्टी। पहले के ज़माने में तो मिट्टी से ही लोग अपना चेहरा धोते थे, नहाते थे, साबुन की जगह इसी का यूज़ किया करते थे। तो हम ले रहे हैं एक चम्मच मुल्तानी मिट्टी, जो कि स्किन पे ग्लो तो बढ़ाता है, स्किन को टाइट भी रखता है और बहुत ही अच्छे से क्लीजिंग हो जाती है स्किन की।
उसके बाद हमें लेना है कस्तूरी हल्दी आधा चम्मच के आसपास। अगर आपके पास नहीं हो आप किचन वाला हल्दी ले सकते हैं थोड़ा सा। हल्दी त्वचा को निखारने के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है, स्किन के कालेपन को भी दूर करता है। और उसके बाद हम ले लेंगे एक चम्मच कॉफ़ी, एक बड़ा चम्मच। आपके पास जो भी कॉफ़ी हो, नेस्ले का या जो भी, वो आप ले सकते हैं। कॉफ़ी काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है हमारे स्किन को ग्लोइंग और ब्राइटनिंग बनाने के लिए, चमकदार बनाने के लिए, और स्किन पे बहुत ही तेज़ी से ग्लो बढ़ाने लगता है कॉफ़ी। उसके बाद हमें लेना है एक चम्मच यह है नीम के पत्ते का पाउडर, जो कि हमने खुद से तैयार किया हुआ है। नीम एक तरह से एंटीसेप्टिक के जैसे काम करेगा। अगर आपकी स्किन पे पिंपल्स वगैरह की प्रॉब्लम है ना, वो सब दूर हो जाएंगे। उसके बाद हमें लेना है बीट रूट पाउडर, यानी कि चुकंदर का पाउडर एक चम्मच। नहीं हो आपके पास तो आप स्किप कर सकते हैं, या फिर इसकी जगह आप संतरे के छिलके का पाउडर भी डाल सकते हैं अगर आपके पास हो तो, या फिर मसूर दाल का पाउडर। तो इनमें से कोई इंग्रेडिएंट्स आपके स्किन को सूट नहीं करता तो आप स्किप कर सकते हैं, या फिर अपने अनुसार से इंग्रेडिएंट्स ऐड भी कर सकते हैं, जैसे कि चंदन पाउडर, गेहूं का आटा वगैरह। तो इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हो गया हमारा ड्राई फेस वॉश बन के रेडी। इसको लगाने की प्रक्रिया बहुत ही प्रकार से मैं आप लोगों को बताऊंगी, तो आपको जैसे सूटेबल हो आप उस तरीके से बना सकते हैं। तो इस फेस वॉश को बनाकर आप कैरी भी कर सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। आप किसी भी एयर टाइट कंटेनर में रखकर स्टोर कर सकते हैं और अपने पर्स में भी कैरी कर सकते हैं और बहुत ही इजीली आप इसको अप्लाई कर सकते हैं अपने स्किन पे। तो ये फेस वॉश के जैसे ही वर्क करता है, या फिर यूँ कह लीजिए कि फेस वॉश से ज़्यादा ये आपके स्किन को बेनिफिट्स देने वाला है। वो लाइव रिजल्ट्स आज मैं आप लोगों को दिखाऊंगी, बने रहेगा वीडियो में। तो इस तरह का मेरे पास एक जार पड़ा हुआ था, तो एयर टाइट कंटेनर आप किसी कोई भी ले सकते हैं, तो उसमें हम भर के रख लेंगे। और इसको जब भी आप फेस वॉश करते हैं, यानी कि आप सुबह करते हैं, शाम करते हैं, या फिर दो तीन बार आप चेहरा धोते हैं, तो नॉर्मली पानी के से धोने की जगह आप इस फेस वॉश को यूज़ कर लीजिए, काफ़ी ज़्यादा असर दिखेगा और आपको अलग से कोई भी फेस मास्क वगैरह लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो उसके लिए सबसे पहले बता दे रही हूँ, अगर आप इस तरह से लगाना चाहें तो एक चम्मच के आसपास हमें लेना है वो जो हमने फेस वॉश बनाया। उसके बाद आप दूध के साथ, दही के साथ या फिर rose water के साथ मिलाकर लगा सकते हैं, या फिर आप अपने अनुसार से इनमें इंग्रेडिएंट्स ऐड कर सकते हैं। जैसे कि अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है तो आप हल्का सा glycerine, coconut oil या फिर हनी, aloe vera gel ये सब मिक्स कर सकते हैं और इस तरीके से अपने फेस पे अप्लाई कर सकते हैं, हल्का सा मसाज करते हुए। इससे ब्लड सर्कुलेशन भी अच्छी होगी, स्किन की क्लीजिंग हो जाएगी अच्छे से। और जहाँ जहाँ डार्क एरिया है वहाँ आप थोड़ा अच्छे से मसाज करें, थोड़ा अच्छा से रब करें, स्क्रब जिस तरह से करते हैं। तो इसमें हमने जो चावल का आटा डाला था बहुत ही अच्छे से स्क्रबिंग हो जाती है उससे और स्किन बहुत ही ज़्यादा टाइट होने लगेगा, चमकदार होने लगेगा और डीप क्लीन होगा। अंदर तक जो रेमेडी हमने इसमें डाला हुआ है सारा कुछ पहुंचेगा अंदर स्किन के अंदर तक और आपको बेनिफिट्स पहुंचेगा। और एक बार में ही आप देखेंगे आपका स्किन इतना ज़्यादा चमकदार होने लग जाएगा। चेहरे पे अगर झाइयाँ हैं, दाग धब्बे हैं, रिंकल्स हैं, ये सब ख़त्म होने लगेंगी और यहाँ तक कि पिंपल्स की प्रॉब्लम से दूर हो जाएगी। इसमें हमने जो नीम पाउडर डाला हुआ था, नीम के पत्ते का पाउडर काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है हमारे स्किन के लिए। उसके बाद नॉर्मली पानी से आपको धो लेना है और हल्का सा कोई भी आप ऑयल लगा लीजिए या फिर मॉइस्चराइज़र लगा लीजिए, सनस्क्रीन भी लगा सकते हैं और स्किन काफ़ी ज़्यादा ब्राइटनिंग होने लग जाएगा। तो इस तरीके से आप इस फेस वॉश को लगा सकते हैं। अगर आप ड्राई लगाना चाहें तो सबसे पहले अपने चेहरे को गीला कर लीजिए, सिंपली पानी से चेहरे को धो लीजिए। उसके बाद इस फेस वॉश को इस तरीके से लेना है अपने हाथों पे और थोड़ा सा हल्के हल्के हाथों से लगाना है। इसमें हमने जो मुल्तानी मिट्टी डाला हुआ था बहुत ही अच्छे से चिकनाई के जैसे लगेगा। तो फेन तो नहीं होता है जिसे झाग पड़ते हैं ना, जो फेस वॉश आप लगाते हैं केमिकल वाले, तो इसमें झाग तो नहीं होंगे लेकिन बेनिफिट्स काफ़ी ज़्यादा मिलने वाला है आपको। तो इस तरीके से आप इस फेस वॉश को यूज़ कीजिए। और जब भी आप पानी से चेहरा धोते हैं तो नॉर्मल स्किन वालों के लिए तो नॉर्मल ही है, लेकिन अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है तो और ज़्यादा ड्राई होने लग जाती है, या फिर ऑयली है तो और ज़्यादा ऑयली होने लग जाती है। तो इस जगह सिंपली पानी से धोने से अच्छा है आप इस तरह से फेस वॉश बनाकर रख लीजिए और जब भी आप चेहरा धोए इस तरीके से धोइए, काफ़ी ज़्यादा असर दिखेगा आपको। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा है आप लोगों को मेरा ये आज का वीडियो, प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर लिए तो प्लीज़ कर लीजिए जल्दी जल्दी से, और वीडियो को लाइक कर दीजिए। आपका एक लाइक काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट करता है मुझे। देख सकते हैं फ्रेंड्स, स्किन कितना ज़्यादा फ्रेश फील कर रहा है, चमकदार दिख रहा है। I hope आप लोगों को मेरा ये आज का वीडियो काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा। तो मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, और ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा फ्रेंड्स। आपका एक लाइक काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट करता है हमें, तो लाइक भी कर दीजिएगा। Thank you so much for watching guys, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।